सुमित कुमार होप आप लोग बहुत अच्छा होंगे और बहुत अच्छा mathematics कर रहे होंगे आज की वीडियो में हम लोग बातचित करेंगे जो हमारा TFR GS का जो एक सॉट्टम कोर्स हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं साथ Uber से उसके संबंद में और TFR के exams के बारे में जो बहु 10th of October से स्टार्ट हो रहा है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसके लिए admission लिया है पहले तो thank you very much और बाके जो स्टूडेंट्स अभी डाइलेमा में हैं या लेने वाले हैं इन में बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसके exam इसके pattern जो changes हुए हैं इसके syllabus को लेके बहुत चिंतित में हैं तो वो देखो वो TFR में तो बहुत सारे लोग उसके regarding बहुत सारे लोगों ने mails करा था और चीजे थी तो सब individually reply कर पाना मुस्किल था but anyway तो अब जो TFR ने change करा हो तो उनका काम है आपको यह देखना है कि आपने अपने attitude में changes करें कि नहीं करें है towards mathematics राइट क्योंकि flexible होना बहुत जरूरी है according to the syllabus तो जो भी syllabus में है आपके लिए उसका क्या preparation रहा है अभी तक आपने उसके लिए क्या काम करें है उतमें क्या सुधार हुए है वो आपको अ बनाने में दिक्कत होता या conceptual clarity में दिक्कत है तो ठीक है यह जैसे कि मैंने नाम बता एक सौट्टम कोर्स है इसमें हम लोग जो दो महने में जो best possible हो जिसे आपका knowledge अच्छा हो आपका selection हो वो होगा और मैं जूम करता हूँ कि students थोड़ा बहुत basics उनके अच्छे होंगे जहन अब ही वो इस course में जूड़ रहोंगे मुझे ऐसा लगता है और ऐसा होना भी चाहिए कोई कि आप टियाफार का exam देने जा रहे हो यह कोई play school तो है नहीं कि आप गया admission layer हो गया यहाँ पर एक exam है एक objective exam होगा फिर वो पास करेंगे फिर subjective होगा मुंबई के लिए फिर टिया अपना बैंगलोर क्लेब क्या होगा वो लोग जाने इंटर्वी तो अभी तक होता था रिटेन होगा इंटर्वी होगा उनका काम है जो लें आपको उसमें पास करना है उसमें हम और आप कुछ ही नहीं कर सकते है ठीक है हर institution का अपना rights है वो कैसे conduct करना चाहते है क्या syllabus होग है self-studies है या जो भी चीज़े है और बहुत महिनत किया है आपके कुछ concept बहुत clear है चाहिए आपका target PhD के exam हो या PhD हो जो भी आप courses में जाना चाहते है चाहिए BAC के बच्चे हो या MAC में आप हो या BTEC कर चुके है या जो भी कर रहे हो वो आपका choice है उसके बाद अगर आप य जगह जाते है यह जो भी exams के लिए applicable है TFRs के लिए वो उसके लिए जो उसका syllabus है उसमें जब आप question बनाते होंगो कुछ बनता होगा कुछ नहीं बनता हो या कुछ concepts आप पढ़ते होंगे कुछ clear होती होगी कुछ नहीं clear होती होगी वो होता है वो life के हर पड़ाव में होता ह important यह है कि उसके लिए आपने क्या-क्या मेनत किया है क्या-क्या चीज़े सीखी है और उसमें क्या सुधार होगा है वो अगर सुधार हो रहा है अच्छी बात है अगर उसमें आप अठकर हो चीजों को basic तरीके से नहीं समझ पा रहे हो एक लगता है कि helping hand होने से चीज़ें अच्छी हो सकती है और चीज़ें और clear हो सकती है तो यह short term course आपके लिए है ठीक है यह 7 October से start होगा और जो भी students BAC में है पहली पहली बार को exam देंगे उनके ने course अच्छा रहेगा आगर आप चीजों को थोड़ा समझे हो clear किये हो तो चीज़ें अच्छी रहेंगे और जहा अगर आपने महनत किया है तो अच्छा जाएगा और नहीं महनत किया है तो महनत कर सकते है अभी है दो मेने अच्छा हो सकता है और बढ़िया होगा बहुत जादा basic wise problem है वो तो जब आदमी पढ़ाएगा तो पता चलेगा फिर उसके लिए regular batches होती है ठीक है उसके लिए regular course ह होता है जो कि 2 December से स्टार्ट होगा ठीक है अगर बहुत ज्यादा basically आपको basics वगर हमें दिक्कत हो तो इसमें regular course होता है जो 2 December से स्टार्ट होगा इस course के जोड़ने के लिए जैसा मैंने पहले भी बताय था आप mail कर देंगे nobleforum05 at the rate gmail.com पे ठीक है यहां पे आप mail कर देंगे यहां को description में भी आपको mail id दिख जाएगा अब वहां पे भी mail कर सकते है और mail कर देंगे so that we can contact you अपना contact number अगर लिखके आप mail कर देंगे शॉट्विं कोर्स में जूड़ना है अगर आपको regular course के लिए जूड़ना है अगर आपको target TFR 2026 है तो आप mail इसी ID पर ही करेंगे पर इसके लिए regular course होता है ठीक है अगर foundationally बहुत strong आपने है लेकिन math करने के अच्छा जजबा है math सिखने के अच्छा जजबा है तो इसके लिए regular batch होता है बहुत लोग inquiry कर रहे थे किसा long term course है कि नहीं है long term course बिजदे रेगलर बैच बोलते हैं यह short term course है जो महिने के लिए होगा जब तक आपका TFR का 8 December हो खुली 8 December को हो जाए अब तक लिए exam चलेगा तो जब भी चले चलेगा और मज़े समलुक सीखेंगे classes होंगी सारे कुछ आपको मज़े से चीज़ों को सीखा जाएगा अच्छा रहेगा तो mail करेंगे और बाकी जो syllabus का डाइलमा है आप लोगो वो सब चीज़ पर सटाइए यह देखिए कि जो knowledge है इसको आप कितना अच्छा कर सकते और आगे कैसा आप growth कर सकते है ठीक है उसमें कोई ज़रुवत है conceptual clarity की और आप इन्हेंस करने की और अच्छा हो आपका उसके लिए सॉट्टिम कोर्स है तो mail कीज़ें फिल्म लोग मिलते हैं साथ अक्तूबर से और चीज़ों को इंच्वाई करेंगे ठीक है ठीक है तिल देन इंज्वाइदे सब्जेक्ट बिद केर बाई